पिछले वीडियो में Microsoft Arcade में जो हमने Platformer Game बनाना शुरू किया था, इस गेम में हम कॉइन्स, Enemy, Lives, Score आदि डालकर इसको और इंटरेस्टिंग बनाना सीखेंगे। सबसे पहले हम arcade.makecode.com वेबसाइट पर जाकर जो हम गेम बना रहे थे पहले प्लेटफॉर्मर कॉर्गी, इसको खोल रहे हैं। और यहाँ पर हम सबसे पहले जो हमारे Reward के कॉइन्स हैं उनको प्लेस करेंगे। तो हम करेंगे क्या कि हम एक नई टाइल बनाएंगे जिसको हम जहाँ पर भी हम अपना Reward प्लेस करना चाहते हैं अपने प्लेटफॉर्म पर, वहाँ पर प्लेस करेंगे और बाद में हम एक प्रोग्रामिंग ब्लॉक के थ्रू उन टाइल्स को रिप्लेस कर देंगे कॉइन के साथ। तो मैं यहाँ पे सेट टाइल मैप में जा रहा हूँ और यहाँ पर माई टाइल्स में जाकर मैं एक नई टाइल क्रिएट कर रहा हूँ जो कि एक सॉलिड कलर की होगी। तो मैं यहाँ पर पिंक को सिलेक्ट करके फिल लेकर ये एक नई टाइल क्रिएट कर रहा हूँ। तो मेरे पास ये एक पिंक कलर की टाइल आ गई है और मैं जहाँ जहाँ भी अपना Reward प्लेस करना चाहता हूँ अपने गेम में, मैं वहाँ पर इसको प्लेस कर सकता हूँ। तो ये प्लेस करके मैं डन कह रहा हूँ। और अब हम अपने प्रोग्राम में जहाँ पर हम हमने ये जो पिंक टाइल्स प्लेस करी हैं, हम इनको कॉइन से रिप्लेस करना चाहते हैं। तो इसके लिए मैं लूप्स में जाकर यहाँ से for element value of list ये प्रोग्रामिंग ब्लॉक ला रहा हूँ और फिर मैं यहाँ स्प्राइट्स में जाकर एक ये प्रोग्रामिंग ब्लॉक ला रहा हूँ कि सेट माई स्प्राइट, और मैं यहाँ पर अब एक नया वेरिएबल क्रिएट कर रहा हूँ जिसका मैं नाम दे रहा हूँ कॉइन। तो हम कह रहे हैं कि एक नया वेरिएबल क्रिएट करना कॉइन। तो ये जो स्प्राइट है ये ये जो गिवन कैटेगरीज हैं प्लेयर, प्रोजेक्टाइल, फूड, Enemy, ये नहीं है। हम कह रहे हैं कि ये एक नया टाइप ऑफ स्प्राइट है और ये नया टाइप ऑफ स्प्राइट भी क्या है, कॉइन। और फिर हम एक कॉइन का स्प्राइट जो है उसको डिज़ाइन करेंगे। अब हम नेक्स्ट क्या करना चाहते हैं कि ये जो हमने नया स्प्राइट डिज़ाइन किया है, हम चाहते हैं कि जितने भी ये पिंक ब्लॉक्स हैं इनको हम रिप्लेस कर दें इस नए स्प्राइट के साथ। तो इसके लिए हम वापस सीन में जाके यहाँ से ला रहे हैं प्लेस माई स्प्राइट, on top of a certain location. और यहाँ पे हम कह रहे हैं कौन सा स्प्राइट, वो जो वेरिएबल कॉइन नाम के वेरिएबल में हमने सेव किया है। हम यहाँ पर कह रहे हैं कि एक जो हमारा वैल्यू नाम का लोकल वेरिएबल था उसमें हम चाहते हैं कि हमने जहाँ जहाँ ये पिंक स्प्राइट प्लेस किया था उसकी वैल्यू आ जाए। तो इसके लिए हम सीन में जाके यहाँ से ला रहे हैं array of all the locations जहाँ पर कि हमारी पिंक स्प्राइट जो है वो प्लेस्ड है। तो हम इस कमांड को एक बार और समझते हैं। हम एक लूप लिख रहे हैं यहाँ पर, हम कह रहे हैं कि ये जो हमारा स्टेज है यहाँ पर हमने जिस जिस लोकेशन पर ये पिंक टाइल्स रखी हैं उनकी लोकेशन लेना और उनकी लोकेशन से एक एरे या टेबल क्रिएट कर देना। तो ये प्रोग्राम, ये कमांड ऐसे रन करेगी कि ये पहले ये वाली वैल्यू उठाएगा, उसको वैल्यू में, वैल्यू नाम के वेरिएबल में सेव करेगा, फिर नेक्स्ट कमांड पे जाएगा, एक नया नया स्प्राइट क्रिएट करेगा और फिर क्या करेगा कि वो जो कॉइन नाम का जो हमारा नया स्प्राइट है उसको ये अभी किसी पर्टिकुलर लोकेशन पे सेव कर रहा है। हम कह रहे हैं कि नहीं, वो लोकेशन जो है वो लोकेशन चुनना जहाँ पर कि पहल, जहाँ पर कि ये पिंक ब्लॉक पड़ा हुआ है। तो अब आप देख रहे हो कि यहाँ पर हमारे पास जहाँ जहाँ पर भी पिंक ब्लॉक था वहाँ पर हमारे पास कॉइन आ गया है। अब नेक्स्ट हम क्या चाहते हैं कि ये पिंक ब्लॉक को हम हटाना चाहते हैं। तो इसके लिए वापस मैं सीन में जाके यहाँ कह रहा हूँ कि जहाँ पर भी पिंक टाइल थी वहाँ पर एक ब्लैंक टाइल प्लेस कर देना, क्योंकि वहाँ पर अब ऑलरेडी कॉइन आ गया है। तो अब हमारी जो जो कॉइन था वो केवल कॉइन रह गया है और वो जो हमारी पिंक स्प्राइट थी वो हट गई है। तो ये बहुत पावरफुल कमांड है, क्योंकि अगर अब मैं वापस टाइल मैप में जाता हूँ और मान लो आपको ये कोई लोकेशन बदलनी थी, या जब हम नेक्स्ट इसको लेवल टू बनाना चाहते हैं वहाँ पर हम अपना Reward चेंज करना चाहते हैं, तो हमें बहुत सिंपल बात करनी है कि हमने ये जो भी हमने पिंक जहाँ पर भी रखा था अगर हम उसको हटा देंगे, अगर मैं उसको यहाँ मूव कर रहा हूँ और इसको डन कह रहा हूँ, तो ये जो मेरा कॉइन है जब मैं इसको रिफ़्रेश करूँगा तो इस कॉइन की हमारी लोकेशन जो है वो बदल गई है। और मैं वापस जाके इसको ठीक कर रहा हूँ तो यहाँ पे इसको मैं वापस थोड़ा बाद में रख रहा हूँ। तो मैं जब इसको डन कहता हूँ तो अगेन रिफ़्रेश होने के बाद वो कॉइन की लोकेशन जो है वो अपने आप चेंज हो जाएगी। तो इसमें इस तरीके की ये बहुत पावरफुल कमांड लिख के हम अपने टाइल मैप को जितनी बार बदलना चाहेंगे बहुत सिंपल तरीके से बदल पाएंगे। फिर हम नेक्स्ट क्या करना चाहते हैं कि जितनी बार हमारा जो स्प्राइट है, हमारा जो प्लेयर स्प्राइट है वो हमारे कॉइन को छुएगा, उतनी बार हम Score को एक से बढ़ा देंगे और कॉइन को वहाँ से हटा देंगे। तो इसके लिए ये प्रोग्राम लिखने के लिए मैं स्प्राइट्स में जाके यहाँ से एक प्रोग्रामिंग ब्लॉक ला रहा हूँ कि ओवरलैप का ब्लॉक है, ये ओवरलैप टेस्ट कर रहा है। तो हम यहाँ पे क्या लिख रहे हैं कि जब हमारा जो स्प्राइट है ऑफ द काइंड प्लेयर वो ओवरलैप करे ऑफ द काइंड, यहाँ ड्रॉप डाउन में हम जाके सिलेक्ट कर रहे हैं कॉइन, तो जब हमारा प्लेयर हमारे कॉइन से ओवरलैप करे और उसको ये अदर स्प्राइट नाम के वेरिएबल पे उसको रख दिया जाएगा, तो हम वहाँ क्या चाहते हैं कि जो Score है हमारा, जो इन्फो के अंदर हमें मिलेगा, हम कह रहे हैं चेंज Score बाय वन। तो इसको अगर मैं अभी चलाऊं तो ये हम इसको आगे बढ़ा रहे हैं अपने स्प्राइट को और हमारा Score जो है वो बढ़ता ही चला जा रहा है, क्योंकि हमने लिखा है कि जब तक वो ओवरलैप करेगा तब तक Score वन से बढ़ाते रहना। तो अगर अब मैं इसको पीछे हटाता हूँ तो हमारा Score बढ़ रुक गया, पर अगर ये आएगा तो ये Score कंटिन्यूसली बढ़ता रहेगा। तो ये ना हो इसके लिए हमें क्या करना है कि जैसे ही ओवरलैप करेगा Score वन से ऊपर जाए, पर उसके बाद यहाँ पर ये कॉइन गायब हो जाए। तो ये जो हमारा कॉइन है इसको हटाने के लिए फिर हम क्या करेंगे, स्प्राइट में जाके हम कह रहे हैं, यहाँ से कमांड आ रहे हैं डिस्ट्रॉय, ये जो अदर स्प्राइट है इसको डिस्ट्रॉय कर देना, और ये जो माई स्प्राइट पीछे आया इसको मैं डिलीट कर रहा हूँ। तो अब जब हमारा सिमुलेटर रिफ्रेश हो जाएगा, अगर मैं इसको फिर से करके देखता हूँ तो हमारा जो Score है वो वन से बढ़ा और वो जो कॉइन था वो गायब हो गया। तो इस तरीके से मैं अपने कॉइन्स कलेक्ट करते हुए हर कॉइन को कलेक्ट करने पर हमारा जो Score है वो वन से बढ़ गया है। हमने Reward ऐड कर दिया है, अब हम Enemy ऐड करते हैं और उसके लिए भी हम ये सेम प्रोसेस जो है उसको फॉलो करेंगे। तो हम अपने गेम में जहाँ जहाँ पर भी Enemy प्लेस करना चाहते हैं, हम टाइल मैप में एक यूनिक टाइल प्लेस करेंगे और बाद में इस कोड को लिखकर अपनी Enemy को, उस टाइल को Enemy से रिप्लेस कर देंगे। तो मैं सबसे पहले टाइल मैप में जाकर एक नई टाइल बना रहा हूँ और ये भी मैं कोई सॉलिड कलर की टाइल बना रहा हूँ। और अब आप जहाँ पर भी Enemy प्लेस करना चाहो आप Enemy प्लेस कर सकते हो। और ओके करने के बाद मैं ये वाली फिर से आपको दिखा रहा हूँ कमांड कैसे लिखेंगे हम। हम चाहते हैं कि जहाँ पर भी हमारी ये पर्पल टाइल्स प्लेस हुई हैं वहाँ पर Enemy प्लेस हो जाए। तो मैं फिर से लूप में जाके for element value of list ये प्रोग्रामिंग ब्लॉक ला रहा हूँ और यहाँ पे फिर मैं सीन में जाके ये कमांड ला रहा हूँ array of all the locations इसको मैं लिस्ट से रिप्लेस कर रहा हूँ और यहाँ पे मैं ड्रॉप डाउन करके सिलेक्ट कर रहा हूँ पर्पल टाइल। तो अब हमने ये लिखा है कि ये एक array of all the purple tiles बनाएगा और पहली टाइल जहाँ पर है फ़र्स्ट टाइम जब ये लूप चलेगा तो इस टाइल की लोकेशन जो है वो वैल्यू नाम के लोकल वेरिएबल में सेव हो जाएगी। फिर हम उसको रिप्लेस कर देंगे, फिर ये लूप सेकेंड टाइम रिपीट होगा। सेकेंड टाइम पर ये जो लोकल वेरिएबल है वैल्यू, इसकी जो अंदर एक्स एंड वाई कोऑर्डिनेट्स हैं वो नेक्स्ट वाली पर्पल टाइल के हो जाएँगे, फिर वो रिप्लेस हो जाएगा एंड सो ऑन जब तक कि सारी पर्पल टाइल्स नहीं रिप्लेस हो जाती। फिर हम एक नया Enemy का स्प्राइट बनाना चाहते हैं, तो मैं स्प्राइट में जाके सेट माई स्प्राइट, तो मैं यहाँ माई स्प्राइट में जाके एक नया वेरिएबल क्रिएट कर रहा हूँ। लेट्स से हमारी Enemy जो है वो एक स्कल है, जैसे डेंजर का साइन होता है स्कल, तो वो है। और फिर हम अपनी Enemy जो है वो हम ड्रॉ कर सकते हैं। तो ये स्कल की शेप ड्रॉ करने के बाद हमारे पास ये रैंडम पोजीशन पर आ गई है। अब हम चाहते हैं कि ये पर्पल, ये जो हमने नई स्प्राइट बनाई है उसको हम ये पर्पल टाइल्स को रिप्लेस कर दें। तो इसके लिए फिर मैं फिर से सीन में जाके ये कमांड ला रहा हूँ कि प्लेस जो स्कल नाम का है उसमें हम ये जो भी वैल्यू फर्स्ट वैल्यू आएगी उसको रिप्लेस कर देना और फिर आ, जो लूप है उसको रिपीट करते रहना जब तक कि सारी ना रिप्लेस हो जाए। तो अब हमारे पास जहाँ जहाँ पर भी पर्पल टाइल थी वहाँ पर अपनी स्कल आ गई है। फिर फाइनली हम क्या चाहते हैं कि ये जो पर्पल टाइल है हमारी, ये हम इसको हाइड कर दें। तो इसके लिए मैं यहीं से डुप्लीकेट कर रहा हूँ ये कमांड और कह रहा हूँ कि set a empty tile here at this value. तो अब हमारे पास जो है, जो भी हमारी पर्पल टाइल्स थी वहाँ पर हमारे पास एक ये स्कल आ गई है। अब हम स्कल की प्रोग्रामिंग करेंगे कि अगर हमारा प्लेयर स्प्राइट इसको टच करेगा तो जो है Score वो एक से कम हो जाएगा। तो इसके लिए मैं फिर से स्प्राइट्स में जाकर ओवरलैप की जो हमारी कमांड है उसको ला रहा हूँ और हम यहाँ कह रहे हैं कि जब हमारी sprite of kind player overlap हो विद Enemy, और हमने एक्चुअली यहाँ पर हमने अपना जो नया स्प्राइट बनाया था इसको हमने Enemy नहीं रीडिफाइन किया था, तो हम अब कह रहे हैं कि जो हमारी ये स्कल की स्प्राइट है it is of the type enemy. तो अब हम यहाँ पे चेक कर रहे हैं कि जब हमारी प्लेयर स्प्राइट हमारी Enemy की स्प्राइट पे ओवरलैप हो तब क्या करना, तो हम तब कह सकते हैं जैसा भी आप गेम बनाना चाहो, आप चाहो तो इसको Score को माइनस वन कर सकते हो, कॉइन से प्लस वन है, यहाँ माइनस वन है, या अगर हम चाहें तो हम Lives की कॉन्सेप्ट भी डाल सकते हैं कि हम कहेंगे कि हमारी प्लेयर स्प्राइट की तीन या पाँच Lives हैं और जितनी बार वो स्कल को छुएगी उतनी बार लाइफ जो है वो एक, हमारे प्लेयर की लाइफ एक कम हो जाएगी। ये करने के लिए हम इन्फो में जाकर यहाँ से ला रहे हैं कि change life by minus one, और हम अगर इनिशियली जाकर यहाँ पे ऑन स्टार्ट हम कह रहे हैं वापस इन्फो में जाके कि सेट Lives टू, और आप जितनी भी Lives सेट करना चाहो तो आप तीन कर सकते हो, पाँच कर सकते हो। हमने काफ़ी सारी स्कल्स प्लेस करी हैं, तो मैं यहाँ कह रहा हूँ कि हमारे को हम लेवल वन पर अपने गेम में पाँच Lives देंगे, और अगर हमारा जो प्लेयर स्प्राइट है वो इसको छुएगा, स्कल को छुएगा, तो लाइफ जो है वो एक से कम हो जाएगी। तो अभी हमारी पाँच Lives हैं, और अगर मैं अपने प्लेयर स्प्राइट को आगे बढ़ाता हूँ तो ये इंस्टेंटली इतनी सारी Lives इसलिए ख़त्म हो गई कि अगेन हमने डिस्ट्रॉय नहीं करी थी जो दूसरी स्प्राइट थी। तो मैं यहाँ पर इसको कह रहा हूँ कि जैसे ही वो छुएगा तो डिस्ट्रॉय कर देना, ताकि वो कांस्टेंट कोलिजन ना डिटरमिन हो, वो ऐसा हो कि वन टाइम ही कोलिजन हुआ है और एक ही लाइफ जाए। तो इस अभी हमारे पास पांच Lives हैं, मैं अपने प्लेयर स्प्राइट को आगे ला रहा हूँ तो यहाँ पे हमारी अब चार ही Lives रह गई हैं। और फिर अगर मैं इसको और आगे ले जा रहा हूँ तो अब हमारा जो Score है वो वन से बढ़ गया है। और इसी तरीके से हम अगर इसको आगे ले जाते हैं, हमारी लाइफ जो थी वो एक और कम हो गई, Score एक और बढ़ गया। इस तरीके से हमारी ये Score बढ़ते जा रहा है और लाइफ जब भी स्कल को छुएंगे तो जो हमारी Lives हैं वो कम हो जाएंगी। तो अभी ये जो यहाँ पर एक प्रॉब्लम क्या है कि अगर ये स्कल यहाँ पे कॉन्स्टेंटली है तो या तो गेम इस तरीके से है कि हम कह रहे हैं कि जो हमारा प्लेयर स्प्राइट है इसको जब भी स्कल नज़र आए तो वो उसके ऊपर जंप करे, पर वो बहुत आसान नहीं है वो जंप करना। तो इसके बदले हम ये भी कर सकते हैं कि जो हमारी स्प्राइट है वो यहाँ पर हो, फिर डिसअपियर हो जाए, फिर आए, फिर डिसअपियर हो जाए, ताकि हमारे प्लेयर को चांस मिले Enemy को अवॉइड करने का। या हम ऐसा कर सकते हैं कि हमारा जो Enemy है ये स्कल, ये अप और डाउन मूव करे ताकि जो प्लेयर है उसको चांस मिले नीचे से जाने का। फिर हम कॉइन को भी एनिमेट कर सकते हैं ताकि हमारा गेम जो है वो ज़्यादा एस्थेटिकली ज़्यादा सुंदर लगे, और हम बैकग्राउंड वगैरह जो है ये भी चेंज कर सकते हैं। तो ये सब हम सीखते हैं नेक्स्ट वीडियो में।